Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, माँ का रिश्ता कितना प्यारा और कितना महान होता है ये आप सभी लोग जानते होंगे। कितना भी बुरा इंसान हो या कोई भी जानवर हो, अपनी माँ से सभी डरते हैं और दिल से प्यार भी करते हैं। कहने का मतलब है कि इस धरती पर सभी इंसान या सभी जीव जंतु अपनी माँ का आदर करते हैं और उसको प्रेम करते हैं। लेकिन बिच्छू एक ऐसी प्रजाति है जो जन्म देने वाली माँ को ही खा जाते हैं। ऐसा क्यों और कैसे होता है, चलिए आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। शायद इस वीडियो में आप लोग माँ की ममता और माँ के बड़ेपन को देखकर भावुक हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बिच्छू एक खतरनाक जीव है जो वैसे तो किसी को कुछ नहीं कहता, लेकिन इसमें इतना जहर होता है कि अगर ये किसी को काट ले या डंक मार दे तो इंसान की मौत हो सकती है। कई बार इंसान बिच्छू के डंक से निकले जहर से पैरालाइज भी हो जाते हैं। वैसे तो ज़्यादातर बिच्छू पत्थरों या ईंटों के नीचे ही रहते हैं और बिच्छू की लगभग 2000 से भी ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। और बिच्छू को 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 37 डिग्री सेल्सियस के तापमान में रहना पसंद होता है, लेकिन इनका शरीर ऐसा होता है कि ये जमा देने वाली ठंड और जला देने वाली गर्मी को भी सहन कर सकते हैं। और जब एक मादा बिच्छू अपने बच्चों को पैदा करती है तो वो एक साथ 100 के लगभग बच्चों को जन्म देती है। और बिच्छू हमेशा छोटे मोटे कीड़ों का शिकार करते हैं। शिकार के समय वो अपना जहर अपने शिकार के शरीर के अंदर छोड़ देते हैं, जिससे उनका शरीर पैरालाइज हो जाता है और फिर बिच्छू उनको जिंदा ही खा लेते हैं। और जब मादा बिच्छू का प्रजनन का समय होता है तब वो एक साथ 100 बच्चों को पैदा करती है और उन सबको अपनी पीठ पर बैठाकर किसी अच्छी और सुरक्षित जगह पर ले जाती है और वो जब तक बड़े नहीं हो जाते तब तक अपनी ही पीठ पर बैठाकर रखती है। और इस दौरान मादा बिच्छू के सभी बच्चे अपनी भूख मिटाने के लिए अपनी ही माँ की पीठ को खा खाकर खोखला कर देते हैं। मादा बिच्छू के सारे बच्चे अपनी माँ की पीठ से चिपक जाते हैं और माँ का शरीर ही उनका आहार बन जाता है। मादा बिच्छू के सारे बच्चे तब तक अपनी माँ के शरीर से चिपके रहते हैं जब तक मादा बिच्छू के शरीर का सारा मांस खत्म नहीं हो जाता और जब तक मादा बिच्छू मर नहीं जाती। और जैसे ही मादा बिच्छू मर जाती है और उसके शरीर का सारा मांस खत्म हो जाता है तब बिच्छू के सारे बच्चे नीचे उतरकर शिकार करना शुरू कर देते हैं। और इसलिए कहा जाता है कि बिच्छू अपने जीवन काल में सिर्फ एक बार बच्चे पैदा करता है और मर जाता है। बिच्छू अपने आप अपनी खुशी से नहीं मरता, वो अपने बच्चों को पालने और उनको पालकर बड़ा करने के लिए मरता है। और यही एक माँ का बड़ापन है जिसको समझ पाना सबके बस की बात नहीं है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबाएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।